हेलो दोस्तों, कैसे हो सभी लोग? आशा करता हूँ सभी लोग बढ़िया होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी लोगों को बताने वाला हूँ, आपके WhatsApp में कई साल पुराने फोटोज, वीडियोस, चैट्स डिलीट हो गई हैं, तो आप उनको कैसे वापस कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो को आप एंड तक देखते रहिए। मैं आज की इस वीडियो में आपको यही बताऊंगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना है और साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आपको इसके लिए सबसे पहले क्या करना है, आपको अपना WhatsApp ऐप है वो ओपन कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना WhatsApp ऐप है वो ओपन कर लेते हैं। WhatsApp ऐप ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का यहाँ पर पेज मिलेगा। अब दोस्तों आपको थ्री डॉट्स दिखाई दे रही हैं, आपको थ्री डॉट्स पर क्लिक कर देना है। थ्री डॉट्स पर क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग्स का। सिंपली आपको सेटिंग्स पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सेटिंग्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन खुलकर आ चुके हैं। दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है अकाउंट का। सिंपली आपको अकाउंट पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप अकाउंट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन खुलकर आ चुके हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है रिक्वेस्ट अकाउंट इंफॉर्मेशन। सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ इस तरह का यहाँ पर आपके सामने एक पेज खुलकर आ चुका है। यहाँ पर दोस्तों आपको कई ऑप्शन मिल रहे हैं, रिक्वेस्ट अकाउंट रिपोर्ट का, रिक्वेस्ट चैनल रिपोर्ट और क्रिएट रिपोर्ट ऑटोमेटिकली। यहाँ पर दोस्तों आपको अपनी चैट को वापस करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर रिक्वेस्ट अकाउंट रिपोर्ट पर क्लिक करना है। जैसे आप रिक्वेस्ट अकाउंट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पर दिखाई दे रहा है your report will be ready in about three days, यानी कि दोस्तों आपकी जो रिपोर्ट है वो यहाँ से सबमिट हो चुकी है और आपको जो रिप्लाई है वो तीन दिन के अंदर मिल जाएगा। यहाँ पर जो भी दोस्तों आपके फोटोज, वीडियोस, चैट्स डिलीट हुई होगी वो आपके WhatsApp पर सेंड कर दी जाएगी। तो दोस्तों आप इस तरह से अपनी WhatsApp की delete photos, videos को रिकवर कर सकते हैं।